शायापुट जिलेगे काला पीपल के कॉंग्रेस इधायक कुणाल चौधरी ने पुलाय कला में किसान जन आक्रोश रेली निकाली इस रेली में पहुंचे पूर्व मंत्री जीतुपटवारी ने शिवराज सरकार पर जम कर हमला बोला है जीतुपटवारी ने कहा कि मद्रदेश की भाजपस सरकार गूंगी और बहरी हो चुकी है सरकार किसानों को पाँच होर्स पावर की जगा आठ होर्स पावर के बिजली बिल थमा रही है पिछले साल का मुआफ़ा राशी नहीं दी और अपने आपको किसान हितैशी सरकार बता रही है आज देश का किसान करशी कानून को लेकर विरूद प्रदर्शन कर रहा है परन्तु इस गूंगी बहरी सरकार को कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा हमारी सरकार ने 15 महीने के कारिकाल में किसानों का करजा माफ किया है यह रूब साथ पर दुसरा कभी अजमान और पर इना ध्रत भ्राम और से तदिन दिमाग कराकर इंबोट लेंगे और की टुक्त लेन्ट रहा है अधरत दॉक्त बहुत ही तक बहुत स्वाह ऐं हिसारी रामपूर का राजेश भिया है सब्सक्राइब कि अपराग किताओं को एक एक लेड़े जो है अपराग कार मद्धिप्रदेश नंबर वन किसारों के आत्मात्या में मद्धिप्रदेश नंबर वन बलातार जो अपराग 20% बढ़िया जो नावालिक बच्चिना है यह हर साल देड़ हजार से ज्यादा नावालिक बच्चिना को अपरण हो फिर उनको भ्याव हो यह पेला मद्धिप्रदेश नहीं होता हो जबर जस्त हो इस दोलान काला पीपल विदायक कुनाल चौधरी ने भी अपने संबोधन में शिवरास सरकार पर जम कर हमला बोला कॉंग्रेस की किसान जनाक्रोश रैली में बड़ी संख्या में किसान युवा वर्ग उपस्तित था कॉंग्रेस ने बाइक रैली काला पीपल विदान सभा छेतर के ग्राम मगोद हरलाल कला से प्रारंब कर खाटसुर मोर्टा केवडी खरी डोडिया से पुलायंकला के विभिन मार्गों से निकाल कर सभा इस्तल पहुंची जहां पर जिला कॉंग्रेस अध्यक्ष योगींद्र सिंग बंटी बना काला पीपल विदायक कुनाल चौदरी सहित नेताओं ने सभा को संभोधित किया पुलायंकला से सोहन मरेठिया की रिपोर्ट